saraswati gyan channel में आपका स्वागत है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HAL के बारे में, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जो कि वैकेंसी आई है वो हमारे नासिक महाराष्ट्र के लिए आई हुई है। ओझर टाउनशिप पोस्ट जो आती है नासिक के लिए। तो HAL जो डिवीज़न है वो इस नासिक के लिए जो है ये वैकेंसी निकाली गई है। और मैं आपको सबसे पहले सबसे इम्पॉर्टेंट बात बता दूं कि ये जो है अप्रेंटिस के लिए निकाली गई है भर्ती। तो जिन लोगों ने आईटीआई कंप्लीट किया हुआ है या डिप्लोमा किया हुआ है या अदर चीज़ की हुई है तो उनके लिए अप्रेंटिस करना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे आजकल एग्ज़ामों में जो है अप्रेंटिस मांगना जो है स्टार्ट कर दिया गया है, जिसमें अगर आपकी ये क्वालिफिकेशन है और प्लस अप्रेंटिसशिप है तो ही आप उस फॉर्म को जो है फिलअप कर सकते हैं। आजकल ऐसी जो है डिमांड की जाने लगी है। सो, सरकारी जॉब के लिए जो हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई है आजकल अप्रेंटिस। सो इम्पॉर्टेंट है कि हम अगर अप्रेंटिसशिप भी कर लेते हैं तो हमारी जो है एक स्टेप जो है हम दूसरों की अपेक्षा जो है आगे निकल आते हैं। तो आज इस वीडियो को स्टार्ट करने और बताने का मेरा यही मकसद है कि आप जो है इस वीडियो को जो है लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए हम सबसे पहले HAL के बारे में हम जान लेते हैं। तो HAL का फुल फॉर्म होता है Hindustan aeronautics limited, a Navratna central public sector undertaking under the ministry of defence, government of India. Okay, तो कुछ बातें हमने जानी कि ये एक Navratna central public sector undertaking sector है। ओके, आ, इसमें जो है आपकी जो वैकेंसीज निकाली गई हैं वो आपकी Graduate, डिप्लोमा, आईटीआई कंप्लीटेड, इनके लिए जो है कुछ वैकेंसीज निकाली गई हैं, नॉन टेक्निकल के लिए भी निकाली गई हैं। ठीक है, तो हमारे लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चूँकि हम आईटीआई से रिलेटेड जो है इन्फॉर्मेशन को लेकर आते हैं तो हम सीधे जो है आईटीआई वाले पोर्शन पर जाकर बात करेंगे। अगर जो लोग और भी कुछ लोग हैं जिन्होंने अगर ग्रेजुएशन किया हुआ है जिन रिस्पेक्टेड इन ब्रांचेस से, तो वो भी जो है इस क्वालिफिकेशन को अगर करते हैं तो वो अप्रेंटिस कर सकते हैं। चलिए, अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है electrical engineering, computer engineer, civil engineer, aeronautics engineer, lab assistant, mechanical engineer, hotel management and nursing assistant, तो भी आप जो है इस चीज़ से आप जो है अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। ओके, हाँ, अब हम बात करते हैं आईटीआई से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहले हमको जो है अप्रॉक्स 8000 के लगभग हमको सैलरी मिलने वाली है जो भी आईटीआई से करने वाले हैं अप्रेंटिसशिप। जैसे कि फिटर, फिटर ट्रेड से सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है 146। अगर आपने फिटर ट्रेड से आईटीआई किया हुआ है तो आप यहाँ पे अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Tool and die maker, turner, machinist, carpenter, machinist grinder, electrician, draftsman mechanical, electronics mechanic, जो जिसकी लगभग 8 जो है वैकेंसीज यहाँ पर दिखाई गई हैं। Painter, sheet metal mechanic, computer operator and programming assistant COPA, welder, stenographer, okay, and refrigeration and air condition mechanic. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आईटीआई ट्रेड्स हैं। टोटल 350 जो है वैकेंसीज आई हुई हैं। तो जो भी महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं या अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं और आपने अप्रेंटिसशिप नहीं किया है तो आप जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं एंड जो है अपने अप्रेंटिस कंप्लीट कर सकते हैं। और भी कुछ बातें हम जानने की कोशिश करते हैं आईटीआई से रिलेटेड। तो candidate should be an Indian citizen, have passed ITI in the respective trades recognised by NCVT या एससीवीटी। जिन लोगों ने एनसीवीटी या एससीवीटी से आईटीआई किया हुआ है वो लोग जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। Candidate should not be undergoing and undergone apprenticeship training in any other establishment, मतलब आप कहीं पर भी जो है आप दूसरी जगह नहीं जा सकते हैं आपके अप्रेंटिसशिप के दौरान। ओके, कुछ रिजर्वेशन की बात की गई है यहाँ पर, आ, वो भी आप देख सकते हैं इस फॉर्म में। ज़्यादा हमारे लिए इम्पोर्टेंट होता है कि इस फॉर्म को फिलअप करना। ओके, तो यहाँ पे वेबसाइट दी गई है आपको, आप यहाँ पर जाकर जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इस हाउ टू अप्लाई आपको दिया गया है, आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकती हैं। या इसके अलावा बहुत सारी हमारी वेबसाइट हैं जैसे सरकारी result dot com, I T I education dot com पर जाकर जो है आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। Okay, application to apprentice training begins two August two thousand twenty three. Okay, आ, इसके 2 अगस्त 2023 से आपके फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट हो गए हैं and last date of application twenty third August आपकी जो है इसके लास्ट डेट होने वाली है। इन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की कुछ टेंटेटिव डेट जो है आपको बताई हुई है कि 4 सितंबर टू 16 सितंबर जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। जैसे ही आपका जो है अगर नाम आ जाता है तो को और भी कुछ इंपॉर्टेंट जो है बातें बताई गई हैं इसमें, वो आप इसका नोटिफिकेशन जो है डाउनलोड करके और भी पढ़ सकते हैं। ओके, और भी कुछ एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में बताया हुआ है, बाकी आप देख सकते हैं। मैंने आपको इन्फॉर्मेशन देने का मैंने काम किया है, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कीजिए। जिन लोग जो भी लोग जो है HAL से जो है अपना अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, तो ये मेरा मकसद यही है कि आप जो है अपनी सरकारी जॉब पाने का जो है आपका सपना जो है पूरा हो सके आईटीआई से। तो अगर आप आईटीआई के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं तो आपका जो है सरकारी जॉब पाना आपके लिए बहुत ही आसान हो सकता है। जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि सरकारी जॉब के पाने के लिए आपका एक स्टेप जो है आगे बढ़ जाते हैं दूसरों की अपेक्षा। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।